दोस्तों, Slab Casting यानी कि छत डालने से पहले क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए, क्या-क्या आपको देख लेना चाहिए कि ये चीज़ें पूरी हैं कि नहीं, आज उसी के बारे में बात करूंगा। पूरी आठ चीज़ें बताने वाला हूं जो आप छत डालने से पहले, स्लैब डालने से पहले चेक कर सकते हैं और ये चीज़ें बहुत ज़रूरी होती हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये वीडियो होने वाला है, आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, बिल्कुल भी स्किप इस वीडियो को नहीं करना है और वीडियो लास्ट में अच्छा लगे तो लाइक करके जरूर जाइए। इससे पहले काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूँ। प्रैक्टिकल और प्रीमियम नॉलेज आपको इस चैनल पर मिलता है, इसलिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। चलिए बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। सबसे पहली चीज़ होती है cover block. अगर आप एक इंजीनियर हैं या फिर आपको थोड़ा बहुत नॉलेज है तो आप cover block जानते हैं, अगर नहीं जानते हैं तो ये चीज़ आपको यहाँ पे फ़ोटो में दिख रहा होगा, ये cover block होता है। ये आपको चेक करना होता है कि ये सही से लगे हैं कि नहीं, कहीं पे cover block छूट तो नहीं गया। cover block बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है किसी स्लैब के लिए और उसकी स्ट्रेंथ के लिए। तो आप स्लैब डालने से पहले चेक कर लीजिए कि cover block सही से लगे हैं या नहीं लगे हैं। दूसरा, यहाँ पे आपको चेक करना है कि आपकी साइड पर वाइब्रेटर चालू कंडीशन में है कि नहीं, अवेलेबल है कि नहीं। फिर पता चले कि आपकी कास्टिंग स्टार्ट हो गई, छत डलना स्टार्ट हो गई और पता चले वाइब्रेटर स्टार्ट ही नहीं हो रहा है। तो आप पहले चेक कर लीजिए कि वाइब्रेटर सही है, चालू कंडीशन में है कि नहीं है। जब आपकी स्लैब डलती है तो उसके कंप्रेशन के लिए वाइब्रेटर बहुत ज़रूरी होता है और कंक्रीट में जो भी एयर पार्टिकल होते हैं उनको रिमूव करने के लिए भी वाइब्रेटर यूज किया जाता है। अगर आपने अपनी छत में वाइब्रेटर यूज किया है तो भविष्य में छत में सीलन नहीं आएगी, ठीक है। बिना वाइब्रेटर के छत जो डलती है उसमें छत में कभी-कभी सीलन आ जाती है, पानी टपकने लगता है। तीसरे नंबर पे आपको चेक करना है कि आपकी जो छत में अगर आपको इलेक्ट्रिक पाइप डालना है तो इलेक्ट्रिक पाइप सही से डले हैं कि नहीं, बेंड नीचे सही से गिराए गए हैं या नहीं, फैन बॉक्स, कंसील्ड बॉक्स और भी चीज़ें जो भी आपकी ड्राइंग में है या फिर जो आप लगा रहे हैं वो सही से लगी हैं या नहीं, कोई चीज़ डैमेज तो नहीं है, तो वो चीज़ आप चेक कर लीजिए और सबको उसके सही स्थान पर लगा दीजिए। चेक करने के बाद आप Slab Casting स्टार्ट कर सकते हैं। चौथी बात आपको ध्यान देना है कि आपका जो सरिया है वो पूरा बंधा है कि नहीं। कभी-कभी क्या होता है बीच में कोई-कोई ज्वाइंट छूट जाता है, कोई-कोई सरिया छूट जाता है, लेबर लोग थोड़ा भूल जाते हैं, ठीक है, तो ध्यान नहीं दे पाते हैं। तो आप एक बार चेक कर लीजिए कि सब सरिया पूरे पूरे बंधे हैं कि नहीं, बीच में कोई छूटा तो नहीं है, जो बेंडिंग वायर होता है उससे बंधे हैं कि नहीं। पांचवी बात आपको ध्यान देना है कि आपकी लैपिंग सही है कि नहीं। लैपिंग जो भी आपकी सरिया की हो रही है वो बिल्कुल परफेक्ट है कि नहीं, वो भी आपको चेक कर लेना है। लैपिंग कैसे करते हैं मैंने ऑलरेडी इस पर वीडियो बनाया है, आप जाके वो देख सकते हैं। छठवां पॉइंट है कि आपको सेफ्टी का विशेष ध्यान देना है।
जो भी Slab Casting कर रहे हैं उन्होंने गमूट पहने हैं कि नहीं, जो लंबे वाले जूते होते हैं, हेलमेट, ग्लव्स वगैरह पहने हैं कि नहीं, ये चीज़ें बिल्कुल ध्यान दीजिए, क्योंकि आप अगर एक साइट इंजीनियर हैं तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि आपके पास जो भी लेबर है, जो भी एम्प्लॉई है, वो सेफ्टी का विशेष ध्यान रखें और जो इंडिविजुअल भी काम कर रहे हैं तो वो भी सेफ्टी का ध्यान रखें। सातवां पॉइंट है कि अगर आप गर्मियों में Slab Casting कर रहे हैं तो आप जूट बैग यानी कि बोरे का उपयोग कर सकते हैं। जो भी स्लैब का पोर्शन सूखता जा रहा है, जूट बैग को आप वहाँ पे गीला करके डाल सकते हैं जिससे नमी बनी रहे। वहीं आप बारिश में अगर Slab Casting कर रहे हैं तो आप तिरपाल या फिर पन्नी का इंतजाम करके रखें जिससे अचानक बारिश आने पर आपकी स्लैब ख़राब ना हो। दोस्तों ये पॉइंट अगर अच्छे लगे हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।